हेलो व्यूवर्स इस वीडियो में हम बात करेंगे मेजरमेंट मेजरमेंट्स इन डिजाइन में और किसी भी प्रिंटिंग के वर्क में बहुत इंपॉर्टेंट होती है मेजरमेंट के लिए आप टॉप पे जैसे की मैंने आपको बताया था कंट्रोल पैनल्स के अंदर आपको काफी मेजरमेंट्स मिलेंगे और यहां पर यह रूलर है अगर आपका रूलर नहीं आ रहा तो व्यू मेनु में जाके यहां शो रूलर वैसे भी हाइड चलो हाइड कर ले दे शो रूलर यह कंट्रोल आर्ड प्रेस करें तो रूलर आजाएगा इस वक्त जो रूलर है वो इंचिस के अंदर आरखा है और अगर मैं कोई बॉक्स यह टेक्स सेलेट कर लेता हूं तो यह सारी डिटेल्स इसकी इंचिस में ही आ रही है अगर आप इंचिस में काम नहीं करते और मिलिमीटर में काम करते हैं तो इसका सबसेत त्रिक है35 ये इक जैसे एक रूलर पे जाके आप ये मिलिमीटर chosen है काुव इसमें आपको सारे च गयार की मिलेंगे जैसे कि पउइंब पेकारज इंचेज एक मिलिमीटर, सेंटिमीटर, पिक्सल्स, पिक्सल्स आपको, वेब बेस के बैनर्स तुग या वेब पे जो काम करते हैं, उनके लिए पिक्सल्स काम आता है, और एगेट्स, एगेट्स का मतलब ऐसे बहुत का हम जानते है, एगेट्स होता है, वन फॉर्टींथ अफ इंच, तो इत्ती डिटेल में जाने की जोगतनी है, हम वैसे इंचीज में या मिलिमीटर में जहाता काम करते हैं, हाँ, वेब बाले पिक्सल्स में काम करते हैं, तो मिलिमीटर पे हम सेलेक्क करेंगे, तो यह सारा रूलर और यहां की डिटेल मिलिमीटर में होगी, पर आप देख रहे तो ये पूर्य ही अब इन चीज से मिलिमीटर में convert हो चुका है पर अगर आप चाते है कि एक साथ दोनों हो जाए तो आपके लिए ये corner पे इसको कहते है zero point इसको आप right click कर देखे इस पे आप right click करें और आप जैसे centimeter पे click करेंगे तो ये दोनों ही अब centimeters में हो गया और पूरा control panel centimeter में हो गया पर ये सिर्फ इसी document में हुआ है अब अगर आपको चाते है कि पूरे in design में हो जाए तो उसकी भी एक बहुत cool trick है पहले तो मैं इस file को बंद कर देता हूं उसके लिए आपको कोई भी document open नहीं करना अभी ये क्या करते हैं in design में कोई file open नहीं हो रखी है अब आप edit में चाहिए और preferences में जाहिए अगर आप मैक के user है तो side में in design दिखा होगा उसके अंदर आपको preferences में देगा edit में जाहिए preferences में जाहिए और यहां पर जाहिए units and increments units and increments में सबसे उपर है ruler units और उसमें horizontal में cm जो भी आप करना चाहिए inches कर देते हैं horizontal और vertical अगर inches कर देते हैं और ok कर देते हैं तो अब कोई भी आप file कोलेंगे यह inches में ही इसके ruler आएका आगे के next video में हम panels के बारे में और अपने workspace को customize करने के बारे में बताएंगे thank you किया जबत्स कैकल Four करमान के बारे में खना कर दो